हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AmritCoachingcentre में आप सभी का स्वागत है। हर रोज की तरह आज भी एक नए लेसन के साथ, एक नए टॉपिक के साथ और एक नई जानकारी के साथ आए हैं। और आज का हमारा टॉपिक है Parts of Speech, जो कि आपको इंग्लिश पढ़ने, इंग्लिश बोलने और इंग्लिश का कोई सेंटेंस या वाक्य बनाने के लिए जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह जानकारी आप लोग को होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यह Grammar का जो है मेन फाउंडेशन है, मेन नींव है। यदि आपका फाउंडेशन कमज़ोर रहेगा तो बिल्डिंग आपकी जो है कमज़ोर बनेगी। इसलिए इसको बहुत ही शानदार ढंग से हम पढ़ाए हैं, जिसको आपको पूरे Parts of Speech के बारे में बहुत अच्छी तरीके से जानकारी हासिल होगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और इस तरह का कंटेंट हम बनाते रहते हैं, तो यदि आप भी चाहते हैं कि हमारा कंटेंट आप तक जल्दी से आसानी से पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पर कीजिए या घंटी बजाइए, ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करें तो वह आप तक आसानी से पहुंच सके। अब देखिए, इसमें दिया गया है कोई सा भी हम वाक्य या शब्द का उपयोग करते हैं, जैसे वाक्य बनाते हैं तो उसमें आठ जो होते हैं, आठ तरीके के वर्ड होते हैं जिसको हम लोग मिक्सिंग करके एक वाक्य बनाते हैं। तो पहला है नाउन यानी संज्ञा, दूसरा है प्रोनाउन सर्वनाम, तीसरा है adverb क्रिया, चौथा एडजेक्टिव विशेषण, पांचवा है adverb क्रिया विशेषण, प्रपोजिशन संबंध सूचक या पूर्वसर्ग, कंजक्शन संयोजक और इंटरजेक्शन यानी विस्मयादि बोधक। तो ये सब क्या है, इसका उपयोग कैसे किया जाता है और इसकी पहचान क्या है, हम कैसे इसको पहचानेंगे कि यह नाउन है, यह प्रोनाउन है, यह एडजेक्टिव है, यह वर्ब है। तो इन सब के बारे में हम लोग एक एग्जाम्पल के साथ में सीखेंगे, तब हम लोग को ढेर सारी जानकारी प्राप्त होगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। अब देखिए, यहाँ पे है शब्द भेद जो होता है, वाक्य में शब्दों के सही प्रयोग को समझने के लिए इन्हें आठ वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, जिन्हें शब्द भेद कहते हैं। तो पहला नाउन है। हम नाउन के बारे में एक वीडियो बना चुके हैं, उसको जाकर आप चैनल पेज पर english grammar यानी प्लेलिस्ट में खोजेंगे तो वहाँ पे लर्निंग english grammar, तो इसमें आपको यह मिल जाएगा, जिसमें संज्ञा के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से समझाए हैं, वहाँ पे जाके आपको समझ में आ जाएगा। तो संज्ञा किसी भी प्राणी या व्यक्ति, जगह का या वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे किसी को हम जो भी चीज़ के बारे में बात करते हैं जिससे हमें जानकारी मिलती है, वह क्या होता है, एक नाउन होता है। जैसे राम, यहाँ पे है ना, राम, मोहन, सीता, दिल्ली, मुंबई, देहरादून, कलम, तो ये सब क्या है, एक नाउन है जिसको हम नाम से जानते हैं, वह एक नाउन है। दूसरा है प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या होता है? सर्वनाम का प्रयोग संज्ञा की जगह पर किया जाता है। सर्वनाम वो होता है जिसे हम संज्ञा की जगह पर उससे, उसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं। प्रोनाउन सब, सबस्टिट्यूट और नेम। तो यहाँ पे है I, you, she, he, they, we, that, it, act. तो यहाँ पे जो है ये क्या है, एक प्रोनाउन है और इसको हम लोग एक अच्छी तरीके से समझते हैं एग्जाम्पल के साथ। अब देखिए यहाँ पे है Ram is my friend, Ram is cute. तो राम एक नाउन है, यहाँ पे भी एक नाउन है। राम मेरा दोस्त है, राम प्यारा है। तो इसको हम दो सेंटेंस बना रहे हैं, दो बार में बता रहे हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, अब राम के बारे में जब हम बात करते हैं तो Ram is my friend, he is cute. Ram मेरा दोस्त है, वह प्यारा है। बात तो तब भी समझ में आ रही है जब हम राम का नाम दो बार ले रहे हैं तो भी, और यहाँ पे राम का नाम एक ही बार ले रहे हैं तो भी। तो यहाँ पे ही क्या है, एक प्रोनाउन है। Mohan works in Allahabad bank, Mohan Allahabad bank में काम करता है। His father is an nice man, उसके पिता अच्छे आदमी हैं। तो यहाँ पे जो है हिज, यहाँ पे हिज क्या है, एक प्रोनाउन है। तो यहाँ पे अगला है वर्ब यानी क्रिया। आप लोग जानते हैं क्रिया क्या है। क्रिया वह है, है जिसके माध्यम से सब्जेक्ट कर्ता के कार्य या अवस्था या स्थिति की जानकारी मिलती है, वह क्या है, वह एक क्रिया है। तो इसका डेफिनेशन देखते हैं। Verb describe the action और the state of the subject. तो यहाँ पे जो है क्रिया वह मतलब वर्ड होता है, शब्द होता है जो किसी वर्ब के कार्य को या उसकी अवस्था को, उसकी स्थिति को हमें संकेत करता है, नहीं बताता है। तो वही क्या होता है वर्ब। जैसे come, run, go, jump, call, तो read, write, is, am, are, was, were, will और भी बहुत ढेर सारी है। तो यहाँ पे देखिए दो हमने दिया है, यहाँ पे ए हेल्पिंग वर्ब होती है और ए मेन वर्ब होती है। तो ये भी जो है एक वर्ब होती है, लेकिन ए मेन वर्ब ये है और यह एक हेल्पिंग वर्ब है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है राम इज प्लेइंग. तो यहाँ पे राम क्या कर रहा है, खेल रहा है। हमें खेलने के बारे में पता चल रहा है, राम के कार्य के बारे में पता चल रहा है। तो यह एक वर्ब हो गई। लेकिन यहाँ पे दिया गया है तो यहाँ पे इज क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब, वह सहायता करे काम कब हो रहा है। Ram is eight months old, Ram आठ महीने का है। तो यहाँ पे देखिए मेन वर्ब तो कोई नहीं है, केवल उसकी अवस्था बता रही है, तो यहाँ पे इज लगा हुआ है, तो यहाँ पे है। अब यहाँ पे Ram was eight months old, Ram आठ महीने का था। अब देखिए यहाँ पे वाज लग गया, एक हेल्पिंग वर्ब, सहायता, सहायक क्रिया, तो यहाँ पे क्या हो गया, हमें था, यानी था की बात कर रही है, पास्ट की बात कर रही है, तो ये भी एक हेल्पिंग वर्ब है। Ram will be eight months old, Ram आठ महीने का होगा, तो यहाँ पे विल बी क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब है। तो आप लोग समझिए कि यहाँ पे जो वर्ब दिया गया है, जो संकेत करता है किसी सब्जेक्ट के बारे में, तो वह तो मेन वर्ब होती है, लेकिन जो समय, समय के बारे में हमें संकेत मिलता है वह क्या होता है, एक हेल्पिंग वर्ब होता है। तो इस तरीके से वर्ब के बारे में भी हम लोग ढेर सारी जानकारी हासिल किए। अब आगे है एडजेक्टिव यानी विशेषण। विशेषण वो शब्द या शब्दों का समूह या उपवाक्य होते हैं जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता के बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देते हैं। यानी विशेषण वो शब्द होते हैं जो एक संज्ञा, अ, या सब्जेक्ट जिसको कहते हैं, या किसी के नाम के बारे में या सर्वनाम के बारे में या फिर ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ विशेष सूचना देते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, एडजेक्टिव। विशेषण विशेषता बताता है, सब्जेक्ट का बताएगा या ऑब्जेक्ट का बताएगा या फिर प्रोनाउन यानी सर्वनाम के बारे में कुछ सूचना देगा। तो adjective are the words और clause, clauses that show the quality of noun, pronoun और provide some additional information about them. तो यहाँ पे इसकी definition है। तो यहाँ पे examples के साथ हम लोग देखते हैं कि किसके बारे में। अब देखिए यहाँ पे he is, he is arrogant, वह अहंकारी है। तो अहंकारी कौन है यहाँ पे, इसके बारे में ही क्या, क्या है, एक प्रोनाउन है, तो इसके बारे में संकेत दे रहा है। देहरादून इज नाइस सिटी, तो देहरादून एक अच्छा शहर है। तो ये किसके स-, बात, अ, किसके बारे में दे रहा है यहाँ पे, अच्छा शहर, यहाँ पे शहर के बारे में दे रहा है कि अच्छा है। देहरादून तो शहर है लेकिन अच्छा शहर है। तो यहाँ पे देखिए नाइस क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया। यहाँ पे एरोगेंट क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, क्योंकि या आपने इसके चाहे सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के बारे में कोई सूचना दे रहा है। राम वाज क्लेवर, राम चतुर था। तो यहाँ पे चतुर क्या, राम तो था लेकिन राम चतुर था, तो चतुर क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया। यह राम के बारे में बता रहा है।
दिस इज ब्लैक शर्ट, यह काली शर्ट है। शर्ट तो है लेकिन कैसी है, ब्लैक है। तो यह शर्ट के बारे में बता रहा है कि काली शर्ट है। This is a shirt of black colours, ये काली रंग की शर्ट है तो ब्लैक है। This is a shirt which of black colours, यह एक शर्ट है जो काले रंग की है तो ब्लैक हो गया। ही इज हेल्थी मैन, वह एक स्वस्थ व्यक्ति है। तो व्यक्ति तो है, आदमी तो है, लेकिन कैसा आदमी है, हेल्थी यानी स्वस्थ है, स्वस्थ आदमी है तो उसके बारे में हेल्थी संकेत बता रहा है, क्या है, adjective. He is a man of great health, वह बहुत अच्छे स्वास्थ्य वाले व्यक्ति हैं। तो यहाँ पे हेल्थ क्या है, एक एडजेक्टिव है। तो इस तरीके से आप लोग देखते हैं कि किसी के बारे में कोई संकेत देता है, हमें कुछ मिलता है जानकारी, तो वह क्या होता है, वह एक एडजेक्टिव होता है। आप समझ जाइए सीधे सीधे से, या तो सब्जेक्ट के बारे में या तो किसी ऑब्जेक्ट के बारे में जो भी सूचना हमको मिलती है, जो भी जानकारी मिलती है, वह क्या है, वह एक एडजेक्टिव है। He is man who has great health, वह एक ऐसे व्यक्ति है जिनका स्वास्थ्य बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे हेल्थ ही क्या है, एक एडजेक्टिव है। She is a girl without friend, वह बिना दोस्त की लड़की है। लड़की तो है लेकिन बिना फ्रेंड की, यहाँ पे इसकी संकेत बता रहा है ना, बिना फ्रेंड, बिना दोस्त की। तो यहाँ विदाउट क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया। She is a friendless girl, वह एक मित्रहीन लड़की है। तो यहाँ फ्रेंडलेस क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। She is a girl who has no friends, वह एक ऐसी लड़की है जिसका कोई मित्र नहीं है। तो यहाँ पे देखिए हैज नो, यहाँ पे नो क्या है। तो इस तरीके से आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे है the ball, the tall boy in the red shirt is Arjun, Lal shirt में लंबा लड़का अर्जुन है। तो यहाँ पे टॉल हो गया, किसकी विशेषता बता रहा है, बॉय की। अब यह रेड किसकी बता रहा है, शर्ट की। तो यहाँ पे दोनों क्या हो गए, एडजेक्टिव हो गए। राम इज ब्रेव, राम बहादुर है, तो राम की विशेषता बता रहा है, तो यहाँ पे ब्रेव क्या है, एडजेक्टिव है। शी वाज क्लेवर, वह चालाक थी, तो वह किसकी विशेषता बता रहा है, क्लेवर, लड़की किसी स्त्री का, यहाँ पे वह चालाक थी, तो यहाँ पे क्लेवर क्या हो गया, एक adjective. I have many few pencils, मेरे पास कई या कुछ पेंसिलें हैं। तो यहाँ पे किसका एक कुछ, कुछ का संकेत हो रहा है या कई का पेंसिलें, तो पेंसिलों के बारे में बता रहा है, पेंसिल तो है लेकिन कितनी है, कुछ है, कई है। तो यहाँ पे दोनों क्या है, एडजेक्टिव है। अब बारी आती है adverb की।
adverb यानी होता है, adverb से होता है क्रिया विशेषण, जो एक क्रिया के बारे में सूचना मिलता है हमें, जिसे संकेत मिलता है। क्रिया विशेषण वो शब्द है या शब्दों का समूह उपवाक्य होते हैं जो क्रिया की या फिर विशेषण की विशेषता बताते हैं या फिर उनके बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देते हैं। ये समझ जाइए कि क्रिया यानी adverb वह है जो ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट के अलावा जो क्रिया यानी वर्ब के बारे में या फिर जो आप लोग ये पढ़ रहे हैं ब्रेव, टॉल, क्लेवर, ये एडजेक्टिव है, इसके बारे में कोई सूचना अगर देता है तो क्या है वह एक adverb है। अब एग्जाम्पल के साथ अगर हम लोग जानकारी हासिल करेंगे तो ढेर सारी जानकारी हमें आसान तरीके से प्राप्त होगी। जैसे यहाँ पे कुछ adverbs का एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे फास्ट हो गया, स्लो हो गया, लेट हो गया, अप हो गया, इन, फार, आउट, इस तरीके से ढेर सारे adverbs है। जब हम एग्जाम्पल के साथ सीखेंगे तो हमें ढेर सारी जानकारी मिलेगी। अब यहाँ पे है राम रन्स फास्ट, राम तेज दौड़ता है। अब यह किसकी विशेषता बता रहा है? दौड़ने का, क्योंकि राम रन्स हो गया दौड़ता है, लेकिन कैसे दौड़ता है, दौड़ने का काम कैसे करता है? तेज दौड़ता है। क्या बोलते हैं हम? तेज दौड़ता है। तो यहाँ वर्ब का एक विशेष सूचना हमें मिल रही है कि तेज दौड़ता है, तो यह क्या है? एक adverb है। राम रन्स स्लो या स्लोली, राम धीरे दौड़ता है। तो यहाँ पे दौड़ने की विशेषता हमें क्या बता रहा है? तो क्या है? एक adverb है। तो इस तरीके से देखिए कितना आसान तरीके से समझ में आता है कि जब भी कोई वर्ड जो है क्रिया का विशेष, क्रिया के बारे में कुछ सूचना देता है, उसके बारे में कुछ बताता है, वह क्या है? एक adverbs है। लेकिन अगर यही सब्जेक्ट के बारे में बताता तो क्या होता? वह एक एडजेक्टिव होता। He is very good boy. अब देखिए वह बहुत अच्छा लड़का है। अब वह अगर इसको हम वेरी को नहीं लगाते तो क्या होता है? He is a good boy, वह एक अच्छा लड़का है। लड़के कौन अच्छा है? लड़का। तो क्या होता है? एक एडजेक्टिव। यहाँ पे गुड क्या है? एडजेक्टिव है। लेकिन अब एडजेक्टिव का विशेषता यहाँ बता रहा है तो क्या हो गया? adverb हो गया। I have already told you. अब देखिए मैंने पहले ही तुम्हें बता दिया है। ऑलरेडी क्या है? ये टोल्ड की विशेषता बता रहा है ना, मैंने पहले, पहले बता दिया है, पहले बता दिया है। तो ये हैड यहाँ टोल्ड जो समय की अवधि, समय की सीमा बता रहा है, तो वह क्या है? एक adverb है।
You can't go away, तुम दूर नहीं जा सकते, तुम दूर नहीं जा सकते, तो दूर नहीं जा सकते। ए गो, गो के बारे में बता रहा है, दूरी बता रहा है, तो क्या है, एक adverb है। I got up early today, मैं आज जल्दी उठ गया, तो अर्ली क्या है, एक adverb है। तो यहाँ पे जल्दी उठ गया, क्या हुआ, गेट अप अर्ली, जल्दी उठना, तो यहाँ पे क्या है, एक adverb है। तुम I sleep late at night, तो यहाँ पे पूरा एक क्लोज के साथ है, तो मैं रात को देर सोता हूँ, तो यहाँ पे लेट क्या है, एक adverb है। स्लीप की विशेषता बता रहा है, सोता हूँ कब, late. Ram runs very fast, Ram बहुत तेज दौड़ता है। अब देखिए ए भी एक adverb है और ए भी एक adverb है, तो adverb होता है जो adverb के बारे में भी कोई सूचना दे या एडजेक्टिव के बारे में भी कोई सूचना दे या फिर वर्ब के यानी क्रिया के बारे में भी कोई अतिरिक्त सूचना दे, तो क्या होता है, वो adverb हो। ही इज जस्ट कमिंग, वह अभी आ रहा है, अभी आ रहा है, तो आने का संकेत मिला कि अभी आ रहा है, तो यहाँ पे जस्ट क्या है, एक adverb है। ही हार्डली कम्स हियर, वह यहाँ कम ही आता है या बहुत मुश्किल होता है, तो हार्डली क्या है, एक adverb है। वी वर्क टुगेदर, हम काम करेंगे लेकिन कैसे करेंगे, करेंगे साथ, हम लोग जे हम एक साथ कार्य करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो गया, टुगेदर एक adverb हो गया। ही कम्स हियर वंस, अब यहाँ पे कम्स आने का संकेत मिल रहा है ना, कितनी बार आता है, एक बार आता है, दस बार आता है, बीस बार आता है, तो हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम आने की बात कर रहे हैं। तो आने का संकेत मिल रहा है ना, वह एक बार, वह एक बार यहाँ आते हैं या वह एक बार यहाँ आता है, आता है लेकिन कितनी बार, एक बार। काम करेंगे लेकिन कैसे करेंगे, एक साथ। तो यहाँ पे ये सब क्या है, adverb है। तो इस तरीके से आप लोगों ने adverb के बा-, adverb के बारे में भी ढेर सारी जानकारी प्राप्त की है। दे आर गोइंग अफार, वे दूर जा रहे हैं। जैसे वे जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं, तो यह अफार क्या है, एक adverb है। आई ऑफन कॉल यू, अक्सर तुम्हें फोन करता हूँ, यानी मैं अक्सर तुम्हें, मैं अक्सर तुम्हें फोन करता हूँ। तो ये अक्सर क्या है, जैसे होता है कभी हमेशा फोन करता हूँ, अक्सर, अक्सर क्या है, एक adverb है। He is a very good boy, वह बहुत अच्छा लड़का है। तो वेरी क्या है, एक adverb है। तो इस तरीके से आप लोगों ने adverb के बारे में भी ढेर सारी जानकारी हासिल की है। अब आता है नंबर प्रपोजिशन, यानी संबंध सूचक अव्यय या पूर्वसर्ग।
पूर्वसर्ग वो शब्द या शब्दों का समूह है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम और वाक्य के दूसरे भाग के बीच के संबंध दर्शाता है। आमतौर पर हम इसे किसी संज्ञा से पहले स्थित किया जाता है। अब देखिए जो प्रोनाउन है इसकी definition इस प्रकार से है। Preposition is the word और group of words that is generally placed before a noun और pronoun to express its relation with other parts of the sentences. यानी जो सेंटेंस के बाकी हिस्से के बाकी बारे में जो है हमको स्थिति बताते हैं तो उसके बारे में यह संकेत देता है। जैसे हो गया in, into, on, onto, up to, for, with, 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 within, without, at, through, act, यानी मतलब ऐसी इस प्रकार से ढेर सारे वर्ड हैं। अब इसकी मान लीजिए यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल आप लोग को दे सकते हैं और इसके बारे में फिर आने वाले समय में वीडियो बनाएंगे, पूरा एक ही जो प्रपोजिशन के बारे में ही रहेगा, तो उसमें आप लोग को ढेर सारी जानकारी मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है I am going upward. Upward क्या है? एक सूचना दे रहा है, मैं तो जा रहा हूँ लेकिन कहाँ? ऊपर जा रहा हूँ, मैं ऊपर की ओर जा रहा हूँ। I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूँ। कहाँ? I am going, मैं जा रहा हूँ, लेकिन अगर टू ये सब नहीं लगा रहता तो क्या होता? यह यानी संज्ञा कहा गया इसमें ना, संज्ञा के पहले स्थित किया जाता है। तो यहाँ पे एक नाम दिया गया है स्कूल, तो यहाँ पे टू जो है वह ये दोनों के संबंध के बीच में जो दूरी है उसको दर्शा रहा है स्कूल के लिए। तो यहाँ पे टू एक प्रपोजिशन है। I am going towards market, मैं बाजार की तरफ जा रहा हूँ, तो यह संकेत दे रहा है, बता रहा है, ये दोनों के बीच में आ रहा है। तो एक जो संज्ञा है, नाउन है, मार्केट भी एक नाउन है, तो इसके पहले स्थित करके जो है हम लोग समझ रहे हैं इस बात को कि बाजार की तरफ जा रहा हूँ, तो यह एक प्रपोजिशन है। Pen is kept on the table, कलम टेबल पर रखा हुआ है, तो यह कहाँ रखा हुआ है? टेबल पर, तो यह संकेत बता रहा है ना। तो इस तरीके से इसका एक प्रॉपर वीडियो हम बनाएंगे जिसमें आपको पूरी अच्छी तरीके से हर प्रपोजिशन के बारे में आप लोग को जानकारी अच्छी तरीके से मिलेगी। तो इसमें थोड़ा ही एग्जाम्पल देते हैं। अगला है कंजक्शन यानी संयोजक। यह दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ देते हैं, इससे वाक्य छोटा हो जाता है बिना अर्थ बदले। यानी किसी वाक्य को हम लोग बनाते हैं, बड़ा बड़ा होता है, दोनों वाक्य को जोड़कर एक छोटा वाक्य बना देते हैं, लेकिन उसका अर्थ सेम रहता है, बदलता नहीं है। तो conjunction is the word और set of words that connects two words और सेंटेंसेस और use to coordinate words in some clauses.
तो it shortens the sentences without a change in meaning और सेंस। तो किसी भी मीनिंग या अर्थ जो होता है वो बदले बिना हम छोटा शब्द बना देते हैं। किसकी सहायता से? एक कंजक्शन की सहायता से। तो यहाँ पे कुछ कंजक्शन दिया गया है, एंड, वाइल, लास्ट, तो नेवर। तो इस तरीके से यहाँ पे जो वर्ड दिए गए हैं कुछ एग्जाम्पल के साथ हम लोग देखते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल है Amit is your friend, Amit आपका दोस्त है। Aman is your friend, Aman आपका दोस्त है। अब एक ही बात को हम लोग दो बार दो नाम के साथ जो है दो वाक्य बना रहे हैं, लेकिन अब देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, Amit and Aman are your friends, Amit और अमन आपके दोस्त हैं। तो यहाँ पे एंड क्या है, एक कंजक्शन है, दोनों वर्ड को जोड़ दिया और एक ही बार में हम लोग बता दिए। अभी ऊपर में हम लोग दो बार में बता रहे थे, लेकिन यहाँ नीचे एक ही बार में। अब इसी सेंटेंस को इस तरीके से बना सकते हैं, Amit as well as Aman is your friend, Amit साथ ही साथ अमन आपका दोस्त है, यानी अमन भी दोस्त है अमित भी दोस्त है। तो इस तरीके से अब यहाँ पे सच पीपल आर सेल्फिश, ऐसे लोग स्वार्थी होते हैं। तो देखिए ऐसे लोग, अब दो बात होती रही है ना, ऐसे लोग स्वार्थी होते हैं, सच क्या है, एक कंजक्शन है। You come so does he, तुम आते हो वो भी आता है, दोनों लोग के बारे में, जैसे हो गया तुम भी आते हो फिर उसके बाद वो भी आता है। अगर इस तरीके से हम लोग बोलें कि you come so does he, तो यहाँ पे एक छोटा सा वाक्य हो गया, दो वाक्य नहीं हमको बनाना पड़ रहा है, तो सो लगा के यहाँ पे इस तरीके से एक छोटा सा वाक्य बन गया। You want to go so do I, आप जाना चाहते हैं मैं भी, छोटा हो गया ना। अगर इस तरीके से बोलते हैं यू वांट टू गो, आप जाना चाहते हैं, फिर यहाँ बोलते हैं आई वांट टू गो, मैं जाना चाहता हूँ, या आई वांट आल्सो, या आई वांट, इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे छोटा हो गया ना, अब यहाँ पे सो डू आई, तो आप जाना चाहते हैं मैं भी जाना चाहता हूँ, तो यहाँ सो क्या हो गया, एक conjunction. No sooner had we slept than it started raining, हम सोए ही थे कि बारिश होने लगी। अब यहाँ पे नो सूनर क्या है, कंजक्शन है, इसको जोड़कर हम एक छोटा वर्ड बना दिए। Mohan is saying that Sita is good, Mohan कह रहा है कि सीता अच्छी है। तो यहाँ पे मोहन, अब देखिए यहाँ दैट को लगा दिए बीच में। अब इसको दो शब्दों में हम लोग दो वाक्य में बनाते, दो टेंस बनाते कि मोहन कह रहा है, मोहन इज सेइंग कह रहा है, फिर उसके बाद का फिर यहाँ पे होता कि मोहन कह रहा है मोहन कह रहा है तो यहाँ तक हो जाता। उसके बाद यहाँ आगे सीता इज गुड, दोनों को दो बार में हम Sita is a good girl, तो इस तरीके से दो वाक्य बनाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही साथ हम जोड़ दिए तो दैट क्या है, एक कंजक्शन है। तो इसका भी कंजक्शन के बारे में भी एक वीडियो हम बना देंगे जिसमें आपको पूरे कंजक्शन के बारे में बहुत बारीकी से समझाएंगे, पढ़ाएंगे, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आगे आपके लिए है नंबर आठ इंटरजेक्शन, यानी विस्मयाबोधक। तो यहाँ पे है विस्मय, इसके डेफिनेशन देखते हैं, परिभाषा देखते हैं। विस्मयादिबोधक का उपयोग अचानक महसूस होने वाली भावनाओं या भावनाओं को व्यक्त करने के लिए किया जाता है, जो अचानक, जैसे खुशी, दुख, आश्चर्य, अनुमोदक सुख, शब्दों या वाक्यांशों या किसी के अनुसरण के कारण उत्पन्न होती है। मान लीजिए कोई सा भी आपको इसमें से आता है, जैसे अचानक खुशी, अचानक दुख, अचानक आश्चर्य, ये सब के बारे में यह क्या होता है, एक इंटरजेक्शन होता है। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Interjection are used to express sudden feeling और emotions that originate due to sudden joy, grief, surprise, approval, such words और फ्रेजेस और फॉलोइंग बाय ऑन। तो इस तरीके से मान लीजिए आपको अचानक सा कोई सा भी इनमें से फीलिंग आती है तो उसे क्या कहते हैं, इंटरजेक्शन। अब इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। एक्सप्रेशन ऑफ जॉय, यानी जब हम खुशी व्यक्त करते हैं तो उस समय क्या बोलते हैं, हुर्रा। अब उसके पीछे क्या लगाते हैं, एक विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाते हैं, जो ऊपर से एक डंडा रहता है, नीचे एक बिंदी रहती है, तो यह चिन्ह लगाते हैं, तो इससे हमको पता चल जाता है खुशी है। तो यहाँ पे ग्रेट, जैसे कोई काम करता है बहुत ग्रेट, बहुत अच्छा, वाव बोलते हैं ना। थैंक अ लोट, बहुत बहुत धन्यवाद, एक्ट, तो एक्जेट्रा, जैसे इस प्रकार से वर्ड होते हैं जिसका हम खुशी के लिए प्रयोग करते हैं। एक्सप्रेशन ऑफ ग्रीफ, यानी जब दुख की बात करते हैं हम, alas, oh my god, so sorry, what a tragedy. तो इस तरीके से हम लोग दुख का जो वर्ड दुख के लिए उपयोग करते हैं, या इसके भी पीछे क्या लगा रहता है, विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा रहता है। उसके बाद how tragic, oh no, how sad, कितने दुख की बात है। तो यहाँ पे जब हम लोग दुख की बात करते हैं तो इस तरीके से ये वर्ड को उपयोग करते हैं। एक्सप्रेशन ऑफ सरप्राइज, जो हम लोग आश्चर्यचकित के बारे में कोई घटना के बारे में बात करते हैं, आश्चर्य जताते हैं, तो वहां पे व्हाट, आ, एकदम तेजी से बोलते हैं, what, hey, oh my god, My goodness, amazing, fantastic, wow, is it. तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, सरप्राइज यानी आश्चर्य जताते हैं ये शब्द बोलकर। एक्सप्रेशन ऑफ कंसेंट अप्रूवल यानी क्या होता है, ये सहमति। फ्रेज, प्रेज होता है प्रशंसा, किसी की जब प्रशंसा करते हैं तो या सहमति लेते हैं किसी से, तो जैसे ब्राओ, प्लीज, सर्टेनली, ट्रू, तो ये सब वर्ड जो है हम लोग कंसेंट, अप्रूवल, फ्लेज यानी प्रेज इसके लिए उपयोग करते हैं। एक्सप्रेशन ऑफ मिस्टेक, जब हम लोग गलतियां करते हैं उस समय अंग्रेजी में बोलने के लिए क्या करते हैं, oh, oops, my god, no, shit, जैसे मिस्टेक कर देते हैं हम लोग कुछ, तो वहाँ पे इस तरह के वर्ड को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। हालांकि इसका भी हमने एग्जाम्पल नहीं दिया है, लेकिन इसकी आने वाले समय में इसके बारे में भी हम एक बहुत ही आसान तरीके से वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको कैसे बोला जाता है, कैसे वाक्य में इस्तेमाल किया जाता है, इसके बारे में भी एक वीडियो बना देंगे जिससे आपको समझने में ढेर सारी मदद मिलेगी। तो उम्मीद करते हैं कि यह लेसन या वीडियो आपको देखने से ढेर सारी जानकारी प्राप्त हुई है। अगर जानकारी प्राप्त हुई तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस तरह का कमेंट यानी कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को बना मतलब बने रहिए, ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें वह आपको तक आसानी से पहुंच सके, आपको ढूंढना ना हो। और ढेर सारी जानकारी इस प्रकार की हम लेकर आते रहते हैं, आपको पढ़ाते रहते हैं, ताकि आपको पढ़ने में कोई असुविधा नहीं हो।